जम्मू कश्मीर के नगरोटा एनकाउंटर के दो दिन बाद शनिवार को भारत ने पाकिस्तान हाई कमीशन के अफसर को तलब किया है। दो टूक शब्दों में कहा है कि पाकिस्तान आतंकियों के समर्थन की नीति बंद करे, क्योंकि वहीं से वे दूसरे देशों में ऑपरेट करते हैं। यह भी कहा गया है कि पाक सरकार अपनी जमीन पर आतंकी गुटों का सफाया करे। भारत ने पाकिस्तान के उच्चायुक्त से यह भी कहा कि शुरुआती रिपोर्ट्स में साफ हुआ है कि नगरोटा में जो आतंकी मारे गए उनका ताल्लुक जैश ए मोहम्मद से था। जैश 2019 में पुलवामा समेत भारत में कई आतंकी घटनाओं को अंजाम दे चुका है। नगरोटा में आतंकियों के पास से जो साजो सामान बरामद हुआ है, उससे साफ है कि जम्मू कश्मीर में चुनावी प्रक्रिया में बाधा डालने की साजिश थी। आपको बता दें कि जम्मू कश्मीर के नगरोटा में 19 नवंबर को हुए एनकाउंटर में जैश ए मोहम्मद के चार आतंकी मारे गए थे। मारे गए आतंकी पाकिस्तान में बैठे हैंडलर से चैट कर रहे थे, वहीं से इन्हें निर्देश दिए जा रहे थे। आतंकियों के मोबाइल फोन की पड़ताल से यह खुलासा हुआ है। वहीं इस मामले में भारतीय विदेश मंत्रालय ने इस मामले में पाकिस्तान के उच्चायुक्त को तलब किया है। इससे पहले सुरक्षा बलों ने आतंकियों के पास से पाकिस्तान में बने एमपीडी 2505 मॉडल के मोबाइल हैंडसेट बरामद किए। इनमें पाकिस्तान के सिम कार्ड हैं। बरामद मोबाइल हैंडसेट एंड्रॉयड फोन नहीं है। खास बात यह है कि इनकी ऐप भी नहीं है। इनमें केवल टेक्स्ट मैसेज से की गई चैट मौजूद है। मारे गए आतंकियों में से एक से उसके हैंडलर ने मैसेज में पूछा, कहाँ पहुंचे, क्या सूरत हाल है, कोई मुश्किल तो नहीं? पाकिस्तान में बने एमपीडी 2505 मोबाइल फोन का स्क्रीनशॉट, जिसमें पाकिस्तानी हैंडलर आतंकी से उसकी लोकेशन पूछ रहा है। जांच एजेंसियों ने यह जानकारी बेहद अहम मानी है। इससे बॉर्डर क्रॉस करने और वहां से हाईवे तक आने का समय पता चलता है। अभी चारों मोबाइल फोन की पड़ताल की जा रही है, साथ ही दूसरे मैसेज भी ट्रेस करने की कोशिश की जा रही है। इससे आतंकियों की प्लानिंग के बारे में अहम सुराग मिल सकते हैं।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.